65 साल का ये बुड़ा आदमी जिसको बच्पन से ही मुहम्मद रफी के गीत गाने का शौक था उसकी आवाज में अभी भी पूरी मिठास है अगर कोई आदमी उसके पास बैट जाए और उसके गीत सुने तो उसको से दूर जाने को दिल नहीं करेगा साफ सुत्री और मन को आकर्शित करने वाली उसकी आवाज अमरित सर के इसलामाबाद के इलाका आदर्श नगर में रहने वाले सरदार कवर सुखबीर सिंग जी जिनकी उम्र करीब 65 साल है जब हमारी टीम उनके घर बाचीत करने के लिए गई तो उनके गीत दिल में उतर गए उनकी आवाज में इतनी मिठास और दर्द था कि जैसे लगता था मोहमद रफी खुद ये गीत गा रहे हो कवर सुखबीर सिंग ने बताया कि उन्हें बचपन से ही मोहमद रफी के गीत गाने का शौक था और उन्हें वो बहुत पसंद ही थे उनके पास हजारों ऐसे गीत हैं मोहमद रफी के जो बिना पढ़े ही सुना देते हैं उन्हेंने कहा कि वो बचपन में ही गीत गुन-गुनाते रहते थे उन्हेंने कहा कि जब स्कूल से चुटी के बाद मैं वापस घर आ रहा होता था तो रास्ते में लोग मुझे आवाज देकर अपने पास बिठा कर गीत सुनते और उसके बदले में मुझे एकाना देते मुझे बहुत खुशी होती थी कि आज मुझे एकाना मिला है उस समय आने की कीमत बहुत होती थी पढ़ने के बाद मैंने पुतली घर में स्वधेशी मिल में नौकरी की और फिर मेरी शादी हो गई अब मेरे तीन बच्चे हैं एक बेटे की दिमागी हालत ठीक नहीं है दूसरा बेटा स्टेशन पर थोड़ा बहुत काम करता है और एक बेटी है लेकिन मैंने गीव गाने नहीं छोड़े फिर जब मैं स्वदेशी मिल से रिटायर हुआ तो मैंने अभूत से काम किये मैंने रेडी भी चलाई उसमें आलू खचालू लेकर बेशता था लेकिन शरीर कमजोर होने के कारण और सड़के तूटी होने के कारण मुझसे रेडी नहीं चलाई गई अब मैंने सब को छोड़कर श्री गुरू रामदास की शरण अपनाली है अब मैं सुबह 3-4 बजे के करीब उठकर रोजाना श्री गुरू रामदास के घर जाकर वो सेवा करता हूँ और गुरुवानी का आनन्द लेता हूँ आगे उन्होंने कहा कि मैंने स्टेट्स में भी गाया और दूरदर्शन पर भी गाया मेरी आवास की सभी ने बहुत तारीफ की लेकिन वावाई से पेट नहीं भरता पेट तो रोटी से ही भरना है आज कल के गीत आप सभी संग बैठकर सुन नहीं सकते लेकिन इस गायक के गीत सुनने के लिए इस सारा इलाका इखटा हो जाता है इनके घर की हालत बहुत खस्ता थी जो हम बयान ही कर सकते जब पत्रकार की और उनसे पूछा गया कि आपने अपनी कोई कैसे नहीं निकाली तो उन्होंने बोला कि मैंने गाया था एक दू जगया पर तो उन्होंने कहा कि आपकी आवाज बहुत बढ़िया है पर आपकी personality नहीं है आपके कपड़े भी बढ़िया नहीं है तो उन्होंने कहा कि मेरे पास पैसे भी नहीं थे और ना ही कोई जमीन थी जो मैं उनको देकर कैसेट निकलवा लेता अगर उस समय मैं अपनी कैसेट निकलवाता तो आज मेरे सर पर जो छट है वो नहीं होनी थी फिर मैं भी अपना परिवार लेकर किराए पर रहता होता फिर हमने पूछा कि आप किसी लीडर या निता के पास अपनी फर्याद लेकर नहीं गए तो उनने कहा कि मैंने उनके पास भी मैं गया था वो भी बस चुनाव के समय हमारी बाचीत सुनते हैं जब चुनाव आते थे वो अपना प्रचार मुझसे करवार लेते हैं और बाद में जब मैं उनके पास मिलने के लिए जाता हूँ तो आगे से जवाब मिलता है कि नेता जी चंडीगर गए हुए है बस अब मैं भगवान श्री गुरु रामदास जी के घर सुबह उटकर सेवा के लिए जाता हूँ वही कवर सुबीर सिंग की पतनी से जब बाचीत की गई तो उनने कहा कि इनको गीद गाने का बहुत शौक था वो कई बार मुंबाई वकलकत्ता भी गीद गाने के लिए गए लेकिन किसी ने भी हमें सहारा नहीं दिया उनसे पुछा कि घर का गुजारा कैसे चलता है तो उनने बोला बस श्री गुरुरामदाज जी के आसरे घर चल रहा है तो चल दी अंदी थी अमीन सानी बोल दा थी ते ओ मतले बोट दवार दे बोट दवार रहां दी में जिनने गी 16 गीर सना दा थी टॉप तो टॉप उन्हें हर कपते वो हुच सना उने चेन चार बना उसारे मेरे दमाग जी कवर हो ज़दी मैं ट्रांजिटर लेके थे साँजाना लम्हे पहजाना सारे मेरे दमाग जी अंदर कड़की ने गीर कड़के गाई थी मैं तकरीबन हर कतरह दे गीर काई थी ते रफी साब आया थी और ना नालवी मेरी मुलाकात हो इसी एकने मिलाया है जिकंदर ने स्टेडियम जाए थी वो दो छोटा जैसा मेरी ख्वास यो अम्याच लगा है जिकंदर मेरी मेरी नौदा साल ही हो एगी यारा बारा साल हो एगी दूले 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 ने गीत नहीं जी उना ना मिले थी ते ओ कन्दर तू कौन मेरी रफी कि दूले दूले सात्तिटट required यह जी ते मेरी रफी शहब पड़ना पया से ना ने रफी दूले दूले सोह नी रात जल चुकी मैरी जल चुकी ना जाने तुम कब आओगे, सुहानी रात जल चुकी, ना जाने तुम कब आओगे, तर्प रहे हैं हम यहाँ, तर्प रहे हैं हम यहाँ, तुम्हारे इंतजार में, तुम्हारे इंतजार में, फिजा का रंग आ चला है, मौस में बहार में, फिजा का रंग आ चला है, मौस में बहार में, मौस में बहार में, आवा भी रुख बदल चुकी, ना जाने तुम कब आओगे, और आओगे, अजी देखाए कि कदी आड़े काम कार के कधीर कावर नहीं आई, नहीं जी एने कधीर कावर नहीं हों जोता है जिए हिएनमें, किते जाना से उदो में चुटी लेलेने सका रखना है, किटे काम कार देखी तैसे थिए? मैं अमर साथ सुदेशी उलन मिल गवाल मंडी चाहूं की का देशी थे थे मैं उत्थे जी मेरा दुमाग मारा इने कंप्यूटर पर रहा है एकवरा चीज मैं वेखला हूँ दबारा मैं उकार देना सी तकरीब मिल गवाल में देन दे शी जित्फे कोई नी ती लगजा और मैंनो साल बात सिपास्यल तरकी मिल दी अठर भाई है उन्हा समय शाथ बहुत उंदे शी और जिदो में टैर होया तकरीब मिस्त्रियां तो बराबर मेरी तंखा सी मैं आँवाद जड़ा वरकर सी उदे त इंदर्जीत मैंन और रिकोठी जी मैं प्रोग्राम करके उनना ना से, केमर मां जिन नी मांगदा हूँ, उनी दिन दे ही नाल साजी जान दे सी, फिर मेरे पंजार पर यह त्रक्की कर दे लिए जोनों में रिटार होगा, मैं फिर बड़े पपड़ वेले ही कहलो, रेडी तक ह कि चलू गएरा लूंदा रहा हूँ, और भी समाल लाया मैं इत्थे दर्शनगर जे नीक सड़क टुटी पजी सी, ते जिन मैं रात नूँ आना जित्थे रेडी भाज जानी मेरे को निकल दी नहीं थी, क्योंकि मैं कदी रेडी यहला काम कीता नहीं सी, मैं ते ओ अपरेट जाना जाना किस तरह करता मेरी पिंचे ना गिया जी, इंचन ते पामे मेरी पिंचन एगी सेंती सवते सताथ रुपे, आम उनकी काते हैं, पर मैं आसवले जी स्वेरे गुर्दु वारे जाईदा, गुर्यु राम दा, जे दरवार सार, सवाद वठ आई, जा ते नह बजे म सब्सक्राइब करते हैं, अनान साहब दी अरदास सुनके, फिर चाप एगे तो फिर मंजी साहब कठा सुनके, उत्तों बार फिर मैं का रहा हुआ, जी, मैं बंबे भी गया सा, कलकट्टे भी गा गया है, अर विंडा पली, दुर्गापर दौगी, चैनल जोननल ते करी गया दूर दर से जिलंदर, तेने-चार बरां गया, उत्ते में वावा मिलिया हो रहा हुं ने मेरा बाँ बुनी भडी फड़ी जेड़ी गाल, किसे लीडर के इसे ने था किसे ने ने, और जिनो ते चोना हुं धीएं से ओदों मेनो लाज़न दे देशी, चलो जी माराजी आओ अध्यार करें ते डिए जेंदे रहें वाकी किसे ने नी तो जैना फिर दोबारा मगन नीना वेख रजी जितना दरिया दापनी वापस नहीं आउंदा पिछे दापिछे निकल दागे दागे तो दबारा उनक पहुं के वेख लें अथे लाके जीनिक रहें तो मेरी वाद के मैं पुछनें से जाना और कुले के ऐना हो ते गई नि जा निए चंधी गड़ गई नि रात्थ जी आरा रही है निए श्विरे आजे जा राती आज पर केड़ा जाए गा ते शी रहना लेक्स्त अल्ग दर काऊर है, तो वादा प्ले काम दर कार्दे है इस बाद चेक चालू हां दी रेडी भी लाई सी, इस तो बाद इना ने रेडी रूडी लाई आई थे गलियां तुट्टियां सी, गलियां चो नहीं सी तक की जांदी फिर बंद करता हैं, बस बाप बाई दे गुर्णाम दास जी जांदे दर बार साव रोज शूरे तेन में में चलदे हैं ते गए का दाक जारा किस था जलदा गए और जारा वाई गुरू भी किर पान चलदा है ते आमारमों टाक बेटा काम कर दाए दो पहजार पर प्या इना धी पैंचन हां दी लिए बाद बोड़ियां और गए नहीं तो शूरे नहीं तो बाद फिर गाण कर द आज पुरानी राहों से कोई मुझे आवाज ना दे, दर्द में दूबे गीत न दे, गम कश सकता साज न दे बीटे दिनों की याद थी जिन में मैं वो तराने बूल चुका, आज नहीं आने बूल चुका ओचाओं वहाँ नहीं दूर जहाँ भगवान भी मेरी निगाहों से आज मैंनों शुरू पे गौंड़ा शाउती जरू में आजे हो C.E.N. News देश प्रदेश की ताज़ा तरीन खबों के लिए C.E.N. News को सबस्क्राइब करें और रहें पल पल की खबर से हर पल बाखबर